हाय गाइस, मैं लेके आई हूँ आप सभी के लिए sidnaaz की एक और रियल स्टोरी। sidnaaz का जो बॉन्ड था ना, वो इतना रियल और प्योर था कि उसको हमेशा याद रखा जाएगा, कोई उसे कभी नहीं भूल सकता। जब sidharth ने खुद ही बोला था कि भाई मेरी बिल्डिंग के लोगों को भी शहनाज पसंद है। जी हाँ, और गाइस ये तो उन्होंने एक इन्टरव्यू में बोला था, तो ऐसा भी नहीं है कि किसी टीम मेंबर ने बताया है या किसी ने ऐसे ही रैंडमली बता दिया है। देखिए हुआ क्या था, आप सभी जानते हैं, जब बिग बॉस ख़त्म हुआ था सबकी नज़रें sidnaaz पर थी कि अब क्या होगा, क्या ये दोस्ती बिग बॉस तक ही थी, बिग बॉस के घर में सिर्फ दिखाने के लिए थी, फुटेज के लिए थी, क्योंकि लोग जज भी करने लगते हैं, क्योंकि शहनाज ने एम एस के साइन कर दिया था। एम एस के ऐसा शो, शादी का शो, तो सब लोग जज भी करने लगे थे। और वहीं जैसे sidharth ने आके इंटरव्यूज़ देने शुरू किए थे तो वो बोल रहे थे कि हाँ दोस्त हैं, हाँ ये बार बार बोलते थे कि जैसा बिग बॉस में था रिश्ता वैसे ही रहेगा, अब ज़्यादा टाइम नहीं दे पाएंगे, स्पेंड नहीं कर पाएंगे साथ में, ये सब चीज़ें वो बोलते थे, लेकिन हाँ कि दोस्त है ये बोलते थे। और गाइस शहनाज ने तो आप जानते हैं कोई इंटरव्यू दिया ही नहीं था वो एम एस के शो की वजह से। और sidharth भी एक्स्ट्रा केयर ले रहे थे कि कुछ मुंह से ना निकल जाए, क्योंकि गाइस उस टाइम शहनाज एम एस के शो कर रही थी, अगर वो कुछ भी बोलते तो फिर यही होता कि अगर कुछ है तो शो क्यों कर रही हैं वो। जी हाँ, sidharth वीक डेज पे ही काम करते थे, इंटरव्यूज़ देते थे, आपने देखा होगा जब, और वीकेंड को वो फ्री रखते थे शहनाज के साथ टाइम स्पेंड करने के लिए। जी हाँ, वो हमेशा वीकेंड पे दोनों साथ होते थे। गाइस एक इंटरव्यू आया था, वीडियो था उसका, तो हर कोई sidharth से शहनाज के बारे में तो क्वेश्चन करता ही था, ये तो है। तो उनसे पूछा गया कि आपकी फैमिली मेम्बर्स को शहनाज कैसी लगती हैं, तो sidharth ने कहा वो शहनाज उनको अच्छी लगती है। फिर sidharth कहते हैं शहनाज सबको अच्छी लगती है, ऑडियंस है, सबका प्यार मिल रहा है शहनाज को। तो उनसे पूछा गया sidharth से कि आपसे लोग पूछते हैं शहनाज के बारे में कि भाई कैसी हैं वो, तो sidharth कहते हैं शहनाज सबको अच्छी लगती है, इनफैक्ट मेरी बिल्डिंग वालों को भी शहनाज बहुत अच्छी लगती है, वो पूछते हैं मेरे से शहनाज के बारे में, मिलवाने के लिए बोलते हैं, तो शहनाज सबको अच्छी लगती है। जी हाँ, ये रिप्लाई था sidharth का। और जब ये sidharth बोल रहे थे उनका ब्लश देखने वाला था। जी हाँ, क्योंकि हर कोई उन्हें टीज करता था ना शहनाज के नाम से। गाइज ऐसे ही sidnaaz की रियल स्टोरी आप लोगों के साथ शेयर करती रहूंगी। जी हाँ, प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.